पुलिस कस्टेडी में एक मारपीड के अरोपी ने जहर खाकर जान दी पतनी से मारपीड के अरोपी पर महिला पुलिस थाना बद्धी में मामला दर्ज है और वह 21 सितंबर तक पुलिस रिमान में था यहां उसने अपने कपड़े ले जाने का बहना बनाया और कबरे में अकेला चला लिया जहां पहले सी रखा कृटा नाशक उसने खा लिया सोलन के अध्योगिक शेतर नालागड के रामशहर में पुलिस कस्ड़ी में एक मारपीड के आरोपी ने जहर खा कर जान दे दी यह घटना उस दोरान घटी जब पुलिस कर्मी मारपीड के मामले में इस्तमाल हत्यार की रिकबरी के लिए आरोपी को उसके घर लेकर गए उसकी तब्यत खराब होती देखी तो उसे तुरंथ नजदी की क्लीनिक में लेकर लेकिन उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया रामशहर थाना पुलिस ने मृतक के शब को पोस्ट मार्टम के लिए नालागड अस्पताल भेज दिया है ब्यस्पी नालागड चमल नाल ने घटना की पुस्टी की है वीरो रिपोर्ट एन टीवी जमों कस्मीर से अनुशह 370 और पैंदिस ए को निश्परभावी किये जाने के बाद बिजेपी इसको लेकर पूरे देश में जन जागरन और संबर अभ्यान चला रही है मोदी सरकार के अनुशह 370 हटाने के फैसले को विस्तार से आम लोगों को समझाने के लिए बिजेपी इस देश ब्यापी अभ्यान शुरू किया है जो 30 सितंबर तक चलेगा और धारा 370 के ऐसी धारा थी जो सबसे बड़ी बादा थी जम्मू कश्मीर और भारत के भावनात्मक रिष्टों को जोडने के लिए उस बादा को समाप्त करने के आफशक्ता थी सत्तर वर्ष बीत गए और सत्तर वर्ष बीतने के बाद मोदी जी देश के परधान मंत्री बने और दूसरी बार परधान मंत्री बनने के बाद सत्तर दिनों के अंदर इस काम को करके दिखाया मैं आदनी परधान मंत्री निरंदर मोदी जी को और हमारे ग्रिया मंतरिया मिश्या जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ एक आतियासिक निर्ने जिस निर्ने से पूरे देश में एक बहुत बड़ा संदेश गया और पाकिस्तान बिचलित हुआ अपनी बात को कहने की परस्थिती मैंने और ऐसे मैं मैं इस निर्ने का विनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ पार्टी ने तैय किया कि इस सारे निर्ने को आम जंता तक पहुंचाने के लिए नीचे तक पहुंचाने के लिए पार्टी को काम करना चाहिए इसलिए केंदर के मुंतिरों की ड्यूटी सभी परदेश इसके सब नेता जाकर के मंदस्तर पर जाकर के इस कारेकम को करने के लिए निकलेंगे इसे अभियान के अंतरगत ताकि एक बहुत बड़ा संदेश कश्मीर से कन्यकमारी तक भारत एक हुआ है सही माइने में एक हुआ है एक तिरंगे जंडे के नीचे एक हुआ है हम बहुत ब से विकास की रहा पर आगे बढ़ेगा लदाक रीजन जिनकी वर्षों से मांग थी कि हमारा वहां पर यूनिन टेरिटरी होनी चाहिए तो यूनिन टेरिटरी के कारण लदाक अपने उस रीजन में जो है जो है अपनी ड्वल्प्मेंट को आगे बढ़ाएगा और जम्मो कश् को फिलाल यूनिन टेरिटरी लेकिन साथ में ये भी बात कही गई हमारी केंदर नेतित्त द्वारा मिश्जाज ने लोकसभा के अंदर कहा कि जैसे जैसे वहां पर हलात सामानने होंगे हमारे मन में जोमो कश्मीर को रियासत पूरा राज्य का दर्जा देने का भी भाव है और जैसे वहां पर नॉर्मल सीचुएशन होगी उसके अनुरूप जो है जोमो कश्मीर को राज्य बे बनाए जाएगा तो मुझे लगता कि बहुत बढ़िया निरने जो है वह हमारी केंदर के नेतित तो ने किया है और ऐसी यही एक मातर था रास्ता जिसके मादिम से भार भारत को एक होने का संदेश और उसके साथ जम्मो कश्मीर भारत का हिस्सा है अभिन हिस्सा है यह कहने कि आप शक्ता नहीं जम्मो कश्मीर भारत का है इतनी बात है विलासपुर जिला के गुमार्वी उपमंडल में पढ़ने वाले कोठी टॉपका गाउं में एक महिना पहले एक युवा की संदिक्द परसित्यों में कुई मोत को लेकर सरकार से उचस्तरी जांशी गुहार लगाई गई है विलासपुर में मीडिया को अपनी व्याथा बताते हुए मृतक की वृत माता ने आरोप लगाया है कि उनके पुत्र की मोत को पुलिस की मिली भग्त से साम के काटने का रूप दे दिया गया है जबकि उसकी हत्या की गई है इस है तो नसाफ करो बिज़ा और ख़ाए मुझे नसाफ जाए मुझे रेना मेरा बी मальная गारी कड़ोछ लेस देए शाव मुझे पूर्सをऻ़ेने कुछ ने किया कोई कारवाय ने किया है तैंकाते यह ब्ल्ला मां के प्याण पार्ण प्रण देनलाओ थीजि जिते हरें बत्चेन देला लाई मेरे सामन जो हुआ से मैं तस देना बोल लिए बोले पेजि दो तां देना बोले माने पोतों पेया अमां पड़ जो की रहा ने तो बुट पेया लाई देखे मैं तसे को हम यहाजि पाईरा बहरी ऑधियां ब महिला ने बताया कि सारा शडियंत्र उसकी बहु के द्वारा रचा गया है और पुलिस ने तथ्यों के बपरीत उसी से मिलकर उसे निर्दोश बताया है महिला ने सरकार से गुहार लगाई है कि इस मामले में दोशी पाय जाने वाले पुलिस कर्यों के खिलाब भी कारवाई की जाए और मामले की निस्पक्ष जांच की जाए दुख्यारी मां के साथ आई गाउं की दरजनों, महिलाओं ने भी मामले की उच्छ स्तरी जांच की मां की है आपको बता दे की मामले को लेकर पहले भी जिलाधीश कार्याले के बाहर ग्रामिन अपना रोश व्यक्त कर चुके हैं तो लड़की के बाग ने इसको दख्का दिया और वो उसको ठाया और वो ठाते वो दो चार जाने लेगे शाड़क तो नीचे हैं और उदर से और च्वाडी में उनके गार है वहां लेके उसके डेथ साटिवकेट लेने पंजायत में तो बोलते हैं कि डाक्टर का लिखा विलासपुर से विनोच चड़की रिपोर्ट प्रदेश कॉंग्रेस प्रवक्ता प्रेम कोशन ने कहा कि भाजपा के वरिष्ट नेताओं के खिलाप शोशन मेडिया पर जो भरस्टाचार की गंवीर आरोप लगी है सरकार उनकी जाच नहीं कर रही है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि इस मामले को लेकर जाज़ो ताकि दूद का दूद और पानी का पानी हो सके अब ही पिछले दिनों से हिमासिल परदेश में एक वीके बहुत चर्चा में हैं भार्ते जन्तापाटी के कुछ वरिष्ट नेताओं ने भार्ते जन्तापाटी के ही अलग अलग भी भागों के उपर मंत्रियों के उपर अनिम्ताओं और भाष्टाचार के उपरी गंभीर अरोप लगाए हैं और मज़ेदार बात ये है कि जिन लोगों ने अरोप लगाए सरकार की एजन्सियां उन ही लोगों की जांच करने हैं जो अरोपित हैं जो अरोप है उनकी जांच करने की बजाए जिनों ना अरोप लगाए हैं सरकार की जैंसे उनहीं को ग्रेले जानए हमारे प्रदेश कॉंबस्ति मेट्री के जशने पिछले का लिए ही मांग की है कि जो आरोप लगे हैं वो चाहिस्वास्ते लिवाग के उपर हैं उन तमाम आरोपों की जार्ज आई कोट के जाज से करवाई जाए ताकि दूद का दूद और पानी का पानी कोश्के सचाई जो नहीं हो अर आने वाले समय में धर्मशाला में एक इन्वेस्टर मीट होने जा और यह कॉंगर्स पर्टी हिमाचिल परदेश के अंदर नए उद्यों गाए इन्वेस्मेंट हो लोगों को रोजगार मिले उसका स्वागत करती हैं और हिमाचिल परदेश के अंदर आज इतना भी इंडेस्टिलाज़ेश्ट हुआ है और पॉजेक्ट साहिए कि सारे कि सार पर्टी इस दिशा में काम करें हम स्वागता हैं लेकिन आज का जो दौर है जिसमें अज पुरा हिंडोस्तान जो है आर्थिक मंदी के दौर से मुझर है हर तरफ एक जो हमारी देश की जो आर्थिक स्थिती है वोड़ी विकट और विक्राल रूप धार्ण करती जा रही है पर ऐसे हालात में जहाँ अलग अलग हमारे जोग मेंचा हैं जहां जहां ये बंद हो रही है ऑटो मंवाईज का बहुत बुरा हाल है इस एकटर का और हमी स्थित का तर प्राइवरी जो क्रोड है उनकी प्राइबेट शेक्टर में रोजगार था जा हो छिन रहा है ऐसे दो और में कौन इन्वेस्ट करने यहां आएगा यह हमारी समझ से पड़े रुकेंगे एक ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे